नमस्कार दोस्तों, CRIME Tak में आप सबका स्वागत है। मैं हूं सुप्रतिम बनर्जी। कल मैंने आप लोगों को कोलकाता के आरजी कौर मेडिकल कॉलेज में हुई एक ट्रेनी डॉक्टर के रेप और murder के बारे में कुछ अपडेट्स बताए थे और आज भी वो सवाल जस का तस है जिसका मैंने कल जिक्र किया था। और वो सवाल ये है कि इस हत्याकांड के बाद सबसे पहले वो कौन शख्स था जिसने उस ट्रेनी डॉक्टर की लाश स्पॉट की थी, सेमिनार रूम में देखी थी। अभी भी इस सवाल का जवाब न तो पुलिस को मिल पाया है और न सीबीआई को। और इस आशय की, इस सिलसिले की खबरें लगातार कोलकाता के अखबारों में प्रकाशित हो रही हैं। लेकिन आज मैं उससे भी दो कदम आगे बढ़कर कुछ ऐसे खुलासे आपके सामने करूंगा, ऐसी जानकारियां आपके सामने रखूंगा जिन्हें जानकर और सुनकर आपको लगेगा कि वाकई इस मामले में अभी और बहुत गहरी पड़ताल की ज़रूरत है। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, आप लोगों को अब तो ये पता ही चल गया है कि इस मामले में सीबीआई ने कोर्ट में स्टेटस रिपोर्ट दाखिल कर दी है सुप्रीम कोर्ट में, और उस स्टेटस रिपोर्ट में एग्जैक्टली क्या कहा है ये तो क्लियर नहीं है क्योंकि स्टेटस रिपोर्ट रिपोर्ट जो है वो सील बंद है। लेकिन जो सीबीआई के सोर्सेज हैं उसके हवाले से जो बात समझ में आई है वो ये है कि संजय रॉय इस रेप और murder के मामले का इकलौता ऐसा एक्यूज्ड है, आरोपी है जो वहां मौके पर था और जिसने उस पीड़िता के साथ, उस लेडी डॉक्टर के साथ ज्यादती की और उसका कत्ल कर दिया। और ऐसा सीबीआई क्यों कह रही है? क्योंकि सीबीआई के पास फॉरेंसिक एविडेंस है, डीएनए रिपोर्ट है सीबीआई के पास। तो ये तो एक बात है, लेकिन अगर ये इतना ही क्लियर कट मामला है तो फिर सवाल यह है कि सीबीआई क्यों लगातार इन्वेस्टिगेशन सीबीआई का लंबा होता जा रहा है। और सबसे बड़ी बात यह कि जो उस आरजी कौर मेडिकल कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं डॉक्टर संदीप घोष, उनकी भूमिका पर इतना बड़ा सवाल क्यों है? क्यों सीबीआई डॉक्टर संदीप घोष का पॉलीग्राफ टेस्ट करवाना चाहती है? क्यों सीबीआई उन चार डॉक्टरों का पॉलीग्राफ टेस्ट करवाना चाहती है जो चार डॉक्टर पीड़ित डॉक्टर को, पीड़िता ट्रेनी डॉक्टर को आखिरी बार जिंदा देखने वाले लोगों में शामिल हैं, यानी उन चार डॉक्टर जिन्होंने पीड़िता के साथ कत्ल से पहले डिनर किया था, इनका भी पॉलीग्राफ टेस्ट सीबीआई कराने वाली है। अब सवाल यह है कि आखिर ऐसा कौन सा राज है जो इन पांच लोगों के सीने में दफन है, डॉक्टर संजीव घोष के और उन चार डॉक्टरों के, जिन्हें बाहर लाना सीबीआई को लगता है कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बाहर लाने के लिए पॉलीग्राफ टेस्ट ही इकलौता जरिया या तरीका बचता है। यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है, क्योंकि देखा जाए तो अभियुक्त को जिसने कत्ल किया उसे तो पुलिस ने पकड़ लिया और फिर बाद में सीबीआई के हवाले कर दिया, तो मामला तो ओपन एंड शट केस की तरह होना चाहिए। लेकिन इनसे इतनी पूछताछ और पॉलीग्राफ टेस्ट की क्या ज़रूरत है? तो इसका जवाब मैं आज आपको देने वाला हूं। असल में यह बात क्रिस्टल क्लियर है कि इस मामले में डॉक्टर संदीप घोष की तरफ से घनघोर लापरवाही हुई या फिर ये कहें कि डॉक्टर संदीप घोष ने जानबूझकर सीन ऑफ क्राइम को खराब कर दिया और पूरे केस को बिगाड़ने की कोशिश की। इंटेंशन था या वो मिस्टेक था, लापरवाही थी, इसका पता सीबीआई को लगाना है। लेकिन जो जो हरकतें वहां हुई और जिस तरह से इस पूरे केस को खराब किया गया, उसके कुछ नमूने मैं आपके सामने पेश करता हूं। सबसे पहले तो मैं आपको यह बताऊं कि जब इन ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप और कत्ल की बात साबित हो गई तो उस जगह को सबसे पहले कॉर्डन ऑफ कर देना चाहिए था, सैनिटाइज करना चाहिए था ताकि कोई भी वहां एंटर ना कर सके। जबकि मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल को जानकारी मिलने के बाद भी उस जगह पर लोगों की आवाजाही चलती रही और उस सेमिनार रूम में कम से कम पंद्रह डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ पहुंचे, जिन्होंने उस पीड़िता की डेड बॉडी को बहुत करीब से देखा, वहां मौजूद चीज़ों को छुआ और सीन सिंस वो सीन ऑफ क्राइम के अंदर चले गए तो पैरों के निशान भी वहां पर मिल गए। इस तरह से सीन ऑफ क्राइम का बिल्कुल कबाड़ा हो गया। लेकिन क्या ये जानबूझकर कराया गया? सीबीआई को फिलहाल इस बात का पता लगाना है। और अगर जानबूझकर कराया गया तो इसके पीछे क्या मकसद है? क्या संजय रॉय को डॉक्टर संदीप घोष बचाना चाहते थे? अगर बचाना चाहते थे तो फिर सवाल उठता है कि ये रिश्ता क्या कहलाता है। एक सिविक वॉलंटियर के साथ एक इतने बड़े ऑफिसर का आखिर ये कैसा कनेक्शन है कि वो ऑफिसर जानबूझकर एक कातिल को, जो सिविक वॉलंटियर है या कत्ल का आरोपी है मान लीजिए, उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। सीबीआई को ये सच पता लगाना है। इस बीच कुछ और जानकारियां सीबीआई को पूछताछ में पता चली है और उनमें एक अहम जानकारी है कि ये जो पीड़ित डॉक्टर है, जब मौका वारदात पर उनकी लाश पड़ी हुई थी और पुलिस की टीम वहां पहुंच रही थी और तमाम हॉस्पिटल के लोग वहां आ जा रहे थे, जैसा कि मैंने आपको बताया, उसी समय कोलकाता पुलिस के एक असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ने उस डेड बॉडी पर एक बड़ी अजीब सी चीज़ देखी थी और वो चीज़ है एक सलाइन वाटर की जो बॉटल होती है प्लास्टिक की पाउच, वो वहाँ पर डेड बॉडी के पास थी। बल्कि डेड बॉडी के पास क्या थी, उस ASI ने सीबीआई को ये बयान दिया है कि सलाइन वाटर के बॉटल का जो पाउच है या सलाइन वाटर का जो पाउच है, उस पाउच को उन्होंने उस डेड बॉडी के निजी अंगों के ऊपर देखा था। अब ये अपने आप में बहुत अजीब सी बात है। कहने का मतलब ये है कि जो भी कातिल है संजय रॉय, अब तक की तफ्तीश के मुताबिक उसने कोई सलाइन वाटर की पाउच जो है उसने उस डेड बॉडी के ऊपर डाली और इस इरादे से डाली कि या तो उस लड़की को टॉर्चर किया जाए या फिर डेड बॉडी के ऊपर सलाइन वाटर का पाउच डालकर सबूतों को खुर्द-बुर्द किया जाए और ख़राब कर दिया जाए ताकि मामले की तफ्तीश में और कॉम्प्लिकेशन हो जाए। इस तरह की बात एक असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ने सीबीआई की पूछताछ में कही है।
लेकिन जब उस डेड बॉडी को पुलिस ने वहां से रिकवर किया और लोगों की मौजूदगी में पंचनामा तैयार किया गया, उसको जब्त करके डेड बॉडी को बरामद करके जब पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया गया, आपको जानकर हैरानी होगी कि सलाइन वाटर के बॉटल का वो जो पाउच है वो वहां पर नहीं था। वो कहाँ गया? क्या कोई उसे उठाकर ले गया? क्या किसी ने डेड बॉडी के ऊपर रखे गए या डेड बॉडी के निजी अंगों पर रखे गए उस पाउच को वहां से लिफ्ट कर लिया, चुरा लिया? अगर ऐसा तो फिर वो कौन था? तो ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि सीन ऑफ क्राइम को बिगाड़ने का ये एक बहुत बड़ा उदाहरण है। छानबीन में यह भी पता चला है कि उस दिन इस वारदात को अंजाम देने के बाद संजय रॉय ने उसी फ्लोर में एक वॉश बेसिन है पास में, वहां पर जाकर उसने अपने हाथ धोए थे। लेकिन जब सीबीआई ने उससे उसके ब्लूटूथ नेकबैंड के बारे में पूछा तो उसका यह कहना था कि नेकबैंड वो वहां भूल कर या छोड़कर नहीं आया था। अब सवाल यह है कि अगर वो वहां नेकबैंड छोड़कर नहीं आया तो नेकबैंड वहां मौके से पुलिस ने सबसे पहले कोलकाता पुलिस ने रिकवर कैसे किया और कैसे वो ब्लूटूथ नेकबैंड का कनेक्शन संजय रॉय के मोबाइल फोन से जुड़ा। जाहिर है इस मामले में संजय रॉय कुछ झूठ बोल रहा है या कुछ छिपाने की कोशिश कर रहा है। यह भी एक वजह है कि सीबीआई संजय रॉय का भी पॉलीग्राफ टेस्ट कराना चाहती है। छानबीन के दौरान पुलिस को और सीबीआई को, सीबीआई ने तो खैर बाद में इस मामले में एंटर किया, उसको केस बाद में मिला सीबीआई को, लेकिन जब पुलिस छानबीन कर रही थी तो पुलिस को जहां पर सेमिनार रूम में इन डॉक्टर्स ने और इन लेडी डॉक्टर ने डिनर किया, वहां पर पुलिस को कोई भी फूड पैकेट या पाउच ऐसा कुछ भी नहीं मिला। यहां तक कि जो पास में जो डस्टबिन होता है उस डस्टबिन से भी पुलिस को कोई खाने का पैकेट नहीं मिला जो इस बात की पुष्टि कर सके कि हाँ, उस रात को वहाँ उन लोगों ने खाना मंगवाया था और वहाँ बैठकर खाना खाया था। तो ये भी एक कमी है इस पूरे मामले में, शायद जिसकी तह तक जाने के लिए या जिसकी सच्चाई समझने के लिए इस मामले में सीबीआई पॉलीग्राफ टेस्ट उन चारों डॉक्टर का करवाना चाहती है जो चार डॉक्टर आखिरी बार इस पीड़ित डॉक्टर के साथ उसके जीते जी बैठकर उन्होंने साथ में डिनर किया था। हालांकि जब पोस्टमार्टम होता है तो पोस्टमार्टम में भी पेट में जो भोजन है, किसी भी मृत आदमी के पेट में जो भोजन होता है, उस भोजन को देखकर डॉक्टर ये पता लगा लेते हैं कि ये भोजन इस शख्स ने कितनी देर पहले किया था। तो वो भी एक तथ्य के तौर पर सीबीआई को आने वाले दिनों में मिलने वाला है। लेकिन साथ ही सीबीआई को चूंकि चीज़ें कोरोबोरेट करनी होंगी, सारे सबूतों को एक दूसरे के साथ उसका मिलान कराना होगा, तो सीबीआई को यह भी बताना होगा कि अगर उन्होंने भोजन किया साथ में तो भोजन के पैकेट्स जो उन्होंने मंगवाए थे वो पैकेट्स कहाँ गए, क्या वो डॉक्टर अपने साथ लेकर चले गए चारों डॉक्टर, वो चारों डॉक्टर इन डॉक्टर को अकेला छोड़कर वहां से क्यों चले गए, मतलब सभी के सभी क्यों चले गए, कोई भी नहीं रुका, क्या सबकी ड्यूटी खत्म हो गई थी? ये सारे सवाल हैं जिनके तहत तक सीबीआई को जाना है। अभी जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि इस पूरे मामले में इन्वेस्टिगेशन अभी आगे भी जारी रहेगी। वो इसलिए जारी रहेगी क्योंकि सीन ऑफ क्राइम को जिस तरह से बिगाड़ा गया है और मेडिकल कॉलेज के जो प्रिंसिपल है उनकी भूमिका जिस तरह से संदिग्ध है, उसका उस मामले को जिसे कहते हैं ना बातचीत में कि इस पार या उस पार किए बगैर, या तो क्लीन चिट कि हाँ भाई गलतफहमी हो गई, गलती से हो गई, क्लीन चिट तो फिर भी नहीं मिलेगी, या फिर अगर ये पता चले कि हाँ इंटेंशनली किया है तो जाहिर है फिर उसके लिए अलग कार्रवाई होगी। तो उसके पीछे क्या वजह थी, सीबीआई को अभी ये पता लगाना है। नटशेल में मैं आपको और तीन बातें बताकर अपने इस पेशकश को ख़त्म करूंगा। वो ये कि अभी जो तफ्तीश चल रही है सीबीआई के, उसमें सीबीआई ये जानना चाहती है कि पुलिस ने इस मामले में सबसे पहले अननेचुरल डेथ की रिपोर्ट लिखी थी, तो एक क्लियर कट murder का मामला जिसमें अर्धनग्न लाश पड़ी हुई है, हॉस्पिटल प्रेमाइसेस के अंदर, बिल्डिंग के अंदर पड़ी हुई है, और वो भी हॉस्पिटल में काम करने वाली ऑन ड्यूटी डॉक्टर की पड़ी हुई है, ऐसे मामले में अननेचुरल डेथ की रिपोर्ट लिखने का तो कोई तुक ही नहीं बनता। और अगर कोलकाता पुलिस ने यह रिपोर्ट लिखी तो क्या इसके लिए आरजी कौर मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर संदीप घोष ने कोई दबाव बनाया था? सीबीआई को यह पता लगाना है। साथ ही सीबीआई को यह भी पता लगाना है कि जो सीन ऑफ क्राइम का कबाड़ा कर दिया गया, उसे जो ख़राब कर दिया गया, क्या वो अनजाने में हो गया या डॉक्टर संदीप घोष ने उसे जानबूझकर बिगाड़ा? और अगर जानबूझकर बिगाड़ा तो उनका मकसद क्या था, उनके पीछे इस, इस ऐसा करने के पीछे उनके दिमाग में कौन सी बात थी, कौन सी साजिश थी? और तीसरा ये कि आखिर इस डेड बॉडी के बारे में सुबह सवेरे अर्ली मॉर्निंग पता चल जाने के बावजूद कोलकाता पुलिस को इसकी जानकारी हॉस्पिटल प्रशासन की तरफ से सुबह दस बजकर दस मिनट पर क्यों दी गई, यानी तकरीबन तीन साढ़े तीन घंटे बाद पुलिस को इसके बारे में क्यों जानकारी दी गई? तो ये सारे सवाल है जिसका उत्तर सीबीआई को जानना है और इसी वजह से सीबीआई इस मामले में पॉलीग्राफ टेस्ट करवाना चाहती है। संजय रॉय का, डॉक्टर संदीप घोष का और उन चारों डॉक्टरों का जिन्होंने आखिरी बार पीड़िता के साथ, पीड़ित डॉक्टर के साथ डिनर किया था। आज के लिए इतना ही। मैं फिर जब कल आप लोगों के सामने हाजिर होऊंगा तो इस केस से जुड़ी अगर कोई और अहम जानकारी होगी, कुछ ऐसा अपडेट होगा जो मुझे लगेगा कि आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए, तो मैं ज़रूर यहाँ पर वो सारी बातें आपके सामने रखूँगा। फिलहाल इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।